कि सब्क्राइब किजिए तेखनाजी एवईसी के चैनल को और बेल आइकन को दबाएए न्यूव वीडियो देखने के लिए नमस्क्राइब दोस्तों मेरो नाम है संजे आप देखरे हैं टाक लजी एवईसी आज की इस तो आपको देंगे फूल रभी ओड़ेटर इस वीडियो में इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चानल पर नहीं हूं प्लिस नीचे राट बटम जागा सब्सक्राइब कर लेजिए और बैल के आकन का दबाना मत बुले चलिए वीडियो को स्टाड करते हैं आपको के के वन का बॉक्स आपको इस तरह से देखने को मिल जाता है इस बॉक्स को ओपन करते ही आपको एक और बॉक्स देखने को मिल जाता है जिसमें आपको सीमर पर टूल देखने को मिल जाती है और एक केस देखने को मिल जाता है और उसी के साथ में आपको एक मैनुल देखने को मिल जाता है जो की बहुत बढ़िया बात है आपको एक यूएस्बी टैप सी केबल देखने को मिल जाती है यह सब था बोक्स का कॉंटाइक इन सब यह जाता है सब्सक्राइब का देखने को मिल जाता है और दूसी तरफ की बात करें आपको एक सिम ट्रे देखने को मिल जाता है और साथ है साथ को बॉल्यमडोंगर मिल जाता है दिसी तरफ आपको एक पावर लॉकर मिल जाता फॉन को अवजिए ऑपर की तरफ आपको सेंसर को मिल जाता है सब से पहले इसके display की बात करें इसमें आपको 6.4 इंचिस की display देखने को मिल जाती है manual display आपको इसमें का sport देखने को मिल जाए जो कि गुरिला क्लास से एक कदम जादा हटके display आपको देखने को मिल जाती है जो कि इसके color भी योंगे लेट में भी अब बहुत अच्छे color effect देख पाएंगे इस फोन में इसके Snapdragon की बात करें इसमें आपको 660 का Snapdragon देखने को मिल जाता है और साथ ही storage की बात करें यह 4GB RAM plus 4GB का variant के साथ यह storage देखने को मिल जाता है और साथ ही साथ आप इसमें memory का लगा कर 256GB का install करकर आप इसकी इंटरल स्चोरेज भी बढ़ा सकते हैं अब इसके बैटरी की बात करें आपको 3600 mh की बैटरी देखने को मिल जाती है जो की अलाकि 3600 mh की बैटरी है पर थोड़ी से कम है पर इस क्वाल्टी की रेंज में यह बहुत ही बढ़िया बात देखने को मिल जाता है अलाकि दूसरे फोनों में पाई का वर्जन अलेवल हो गया है और इसमें आपको इंडरोइड और्यों का वर्जन देखने मिल जाएगा अब इसके कैमरे की बात करें बैक में आपको कैमरा 16 Megapixels प्लस 2 Megapixels का डूल कामरा देखने को just the year اور सैन्वी के बात करें आपको 25 MP का सखू एंड देखने को मिल जाता है जो कि सेलफी एंड कामरे की ओड़ी की तर्म पिक्स की बात करें बहुत ही अच्छी क्वाल्टी की लाखेंद को मिल जाती है जो की सक्रीन के ऊपर ही आपको fingerprint scanner का option देखने को मिल जाता है और आपको face ID का भी support देखने को मिल जाता है इसी phone के अंदर बस इतना ही था ओपो के के one के specification के बारे में हाला कि यह price भी इसका announce हो गया है जो कि आपको इंडिया market में मिल जाएगा सतारा आजार की price के बीच में और साथ ही साथ आपको यह फिल्प कार्ड में भी सेल जल्दी सेल होने में मिल जाएगा मेरे हिसाब से ओपो के one सबसे कम price में इतनी सारी जेर सारी quality इसमें आपको देखने को मिल जाती फिंगर पर स्काहिनर देखने को मिल जाता में और डिस्प्ले में और डूइल camera और 3400 mh की बैटरी बीए बैडेरी थोड़ी से कम में पर ठीक है और आपको श्रूंदी का सपोर्ट भी नहीं जाहिन बंदे मातरा